हेलो दोस्तों, तो जैसा कि हम लोग देख रहेते, BCSL 056 का प्रिवियर से सॉलिशन, तो आज हम लोग देखने वाले हैं इसका UDP वाला पार्ट, तो मैंने जैसा बताया था, TCP आता है और UDP आता है, ये दोनों फिक्सी होता है, तो अगर आप लोग ने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है, तो उसको देख क्या है, अगर आप वो नहीं देखो गया, आप इसको continue करेगा, तो मैं बता रहो आपको बहुत नुक्सान होगा, ठीक है, आधा स्लाधा चीज आपको समझ में नहीं आएगा, तो पहले पार्ट वन को देख क्या है, मैं आपको link description में भी द क्या है, ठीक है, तो यहाँ पर देखे, write and run a UDP client and UDP server using C language in Unix Linux to performing the following task, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों क्या करना है, establish a UDP connection between UDP client and UDP server, उसके देखे, UDP client will send two variables A and B with values 15 and 20 respectively, the server perform with swap the value, value of these variables, A will have 20 and B will assign to 15 and return it to the client, तो देखे, यहाँ पर UDP हम लोगों बनाना है, वही, client और server के बीच में connection मनाना है, फिर client क्या करेगा, दो variable पेज़ेगा, A और B, A में रहेगा 15, B में रहेगा 20, और server का क्या काम है, swap करके देना, यानि कि A में आ जाएगा 20, B में आ जाएगा 15, तो चल करते हैं, connection तब जाके काम शुरू होता है, लेकिन यह जो UDP है, यह connection less होता है, यानि कि इसमें कोई connection नहीं बनता है, कि server A और B का पर connection बनेगा, इस तरह का कुछ नहीं होता है, तो इसलिए इसमें यह हम लोग का थोड़ा, क्या कह सकता हो, यह इसमें risk ज्यादा होता है, TCP व बनाएंगे, इसमें भी देखें, सेम हम लोग का, यह पांचो header file जाएगा, यह हो गया header file दे दिए, फिर मैंने वही define server port करके बना दिया है, तो आप server port का आप जानते हो, यहाँ पर लिखो तो लिखो नहीं लिखो तो भी चलेगा, तो मैंने यहाँ पर server port नाम दिया है, यहाँ पर मैंने को सिर्फ server socket बनाना है, और जाथा कि मैंने बताया था कि इसमें कोई connection connection बनता नहीं है, तो इसमें हम लोग का सिर्फ server socket रहेगा, और TZP का आप लोग याद है, अगर याद होगा तो उसमें हम लोग को दोनों को चाहिए होता था, server socket भी और client socket भी, इसमें स client length यह variable का नाम में कुछ भी लिख सकते हो, तो आप चाहो तो इसका भी आप नाम TCP जैसा ही कर सकते हो, ठीक है, फिर वही size of client length, यहाँ पर मैंने दो variable बना लिया है, question के हिसाब से है, तो मैंने A और B में अभी 0 रखा है, अगर आप चाहो तो इसको हटा भी सकते हो, ठीक है, इसका जरूरत नहीं है, तो यहाँ पर इसको हटा जिते हैं, ठीक है, तो यह हो गया हम लोग जैसा starting में अब तक पूरा काम कर रहे थे, वही हो गया, तो यहाँ देखे, हम लोग आप socket बनाएंगे, जैसे TCP में कर रहे थे, मैं बोला था न, सेमी चीज़ है, तो फिर यही server socket मेरा नाम है, socket, afinate, वहाँ पर देखे, हम लोग sock stream लिख रहे थे, तो वहाँ पर sock stream TCP के लिए use होता है, और sock dgram जो है, यह हम लोग का UDP के लिए use होता है, तो इसमें ये change है, यहाँ पर sock stream, वहाँ पर sock stream था, यहाँ पर sock dgram है, ठीक है, फिर comma 0 वही है, फिर वही condition चेक कर दि setup server address, मतलब वो जो server का address है, पूरा setup करेंगे, तो इसमें ये सब हम लोग लिखेंगे, ठीक है, memset and server address, 0 size of server address, यह मैंने server address का size दे दिया, उसके बाद देखे, server address में ये सब उसका जो family वगएर है, वो सब डाल देंगे, same चीज़े देखे, server address, sin family, afinate, sin address, sin address, in any, उसके देखे server address, vohi sin port, vohi edge tones, यहाँ पे server port है, तो server port में आपको पता है, तो 1,2,3,4,5 है, तो आप चाहते तो इस line को पूरा 8 आ देते, और यहाँ पे सिर 1,2,3,4,5 लिख सकते ते इस जगह पे, है ना, मैंने पता है, तो TCP वाले second question में, इसी तरह का, तो वही देखे, सब कुछ same निक binding, return कर देंगे, कि भाई, नहीं हो पाए binding, और फिर हम लोग लोग क्लोस भी कर देंगे, यह line लिखना है, लिखे, नहीं लिखना है, मत लिखे, मैंने जैसा पताया था, और यहाँ से exit कर जाएंगे, यह line को हटा सकते हो, और उसके बाद यह exit कर गए, लिखो के तो भी UDP, थोड़ा ज्यादा लिखना होता है, UDP में एकदम बेकाल बला रहे है, इसमें कोई connection नहीं बनाना है, तो इसमें बीना connection के, अब जो mean काम है, जो हम लोग को exactly कर रहा है, वो करना शुरू करेंगे, तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अभी server पर काम कर रहें, तो ह हम लोग यह करना है कि, वो क्या कर रहा है, question के आप से क्या है, वो दो valuable देगा, हम लोग उसको swap करना है, तो देखें, इसमें हम लोग को receive करने का चीज़े तरीका अलग हो जाएगा, क्योंकि उसमें तो भई, हम लोग accept कर रहे थे, listen, उसे ने एकदम must बढ़ा connection बना रहे है उसके भद काम करें तो इसमें कोई connection है नहीं तो इसमें हम लोगों को बताना होगा कि अजाक्ली उठाना कहां से इहां पर रिसी είναιप करने के लिए data को में लोग receive from का यूजस करेंगे उसमें simple हम लोग receive receive करते लेकिन यहां पर हमगों receive from को यूज करना होगा ठीक आ तो receive from कहां से receive करना है तो टीचपि वाले में हम पता था यहां से receive करना है क्योंकि हम लोग अच्छा से connection मना दिये यहां पता नहीं है तो इसलिए receive from यह तो हो गया server socket फिर क्या receive करना है तो यह है मेरा तो यह मैंने A, B कर दिया है, question में दिया हुआ था, तो वो कर दिया, and A, size of A, 0, अगर आपको याद होगा, तो हम लोग उसमें receive कैसे करते थे, सिर्फ इतना दूर रखते थे, receive और यहाँ पर बंद कर देते थे, देख लीजेगा, अगर आपने copy में notes बनाए होगा, तो देखे length तक जाना है, यानि कि पूरा जितना length है उसका, headers का उतना दूर तक जाना है, तो इस तरह से मैंने A को receive किया, देखे, एगदम सेम प्रोसेस है, सेम कुछ यह सब लिखना है, तो आप एगदम इसको याद कर लीजे एक तरह से, ठीक है, यह हो गया, उसके फिर हम लोग को B क इसी तरह से receive कर लेंगे, उसने B बेजा, अब देखे, यहाँ पर जो काम करना है मेरे को, जो भी question में बोला है, तो question में क्या बोला है, swap करने के लिए, तो आप लोग तक तो जानी करेंगे, यार फिप्ट समिस्टर में हो, swap लोग यह temp लेके value को change करना ही तो आता ही होगा, तो बस वही हम लोग simple temp करके change कर दिया, तो int temp is equal to a कर दिया, यानि कि हम लोग ने a का value को अभी temp में डाल दिया है, temporary a का value को temp नाम के variable में डाल दिया है, अब क्या किया हो, a is equal to b कर दिया हो, यानि कि a में b का value डाल दो, तो b का value अभी 20 है, question के हिसाब से, तो a में क्या चला ग 15, तो यानि temp में 15 था, तो b में क्या चला जागा, 15, तो देखिए a में 20 आ गया, b में 15 आ गया, तो इस तरह हम लोग ने swap कर दिया, अब swap को लगा काम था, अब भेज दो, client के लिए भाई तरह swap हो गया, तो swap, वही send करेंगे, देखिए उसमें हम लोग TCP में simple send करते थे, यहा यहां पर देखिए, यह से अब कुछ same है, client address को भेज रहा है, यहां पर देखिए वही, stock, socket address, client address, और यह client length रख भेजेंगे, ठीक है, हम लोग send कर रहे हैं, इसलिए हम लोग client length को normal लिखेंगे हैं, और यहां पर percentage, मतलब, यह end करके client length को लिखेंगे, यहां पर हम लोग simple ल percentage D, और B is equal to percentage D, A and B, आप इसको चाहो तो यहां पर नहीं लिखो, क्योंकि server वाले में हो न, तो यहां पर चाहो तो इसको लिखो, नहीं लिखना है, तो मत लिखो, यहां से हम लोग लिखा जाएगा, A में आ जाएगा 20, B में आ जाएगा, क्या 15, ठीक है, swipe होने के बाद, उ वही सेम चीज, header टाइले, define हम लोग ने कर दिया, यह देखे, server आई पर आपको इसको लिखना है, लिखे, नहीं लिखना है, मत लिखे, ठीक है, फिर वही server port, 1, 2, 3, 4, 5, port हम लोगो सेमी देने होगा, जैसा पता है, फिर main में आ गए, client socket बनाए, है न, client पर काम करें तो यह यहां पर client socket बनेगा, फिर यहां पर देखे, sock address, वही server address बनाए, और यहां पर मैंने variable लिख दिया, a is equal to 15, b is equal to 20, क्योंकि अब हम लोग क्लाइंट में है, यहां पर हम लोगो लिखना होगा, क्योंकि इसी को भेजना है, मिलोगो आपके, फिर वही socket बना लो, अब यह समझ यहां बार बार नहीं बताऊंगा, इसमें पता है, आप लोगो, sock dgram का यूज करना है, sock stream का नहीं, TCP कर लिए sock stream, बन गया, चेक कर लिए, error, है ना, वही सब address डाल दिया, इसका, अब यहां पर देखे, वही, ऐस address यहां पताया था, कि server IP जो होता है, starting IP address जो होता है, वही होत यहां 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 पर, मैंने एक्स्टा बता दिया था, define करके, तो आप इसको यहां लिख सकते हो, फिर वही सिंपोर्ट, server port, इसको भी आप चाओ, तो हटा कर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देखे, यहां से मैंने address देल दिया, आप बस इतना दूर करना है, आपको याद होगा, TCP में इसके बाद भी हम लोग बहुत कुछ करते थे, हैना, वो listen वेकर आओ करते थे, bind, bind करके, उसके बाद connection लगाते थे, connect करके, connect करते थे, लेकिन यहां पर तो पता ही, आपको यह connection list है, तो इसमें कुछ नहीं करना है, पस address ढाल दिये, अब हम लो client to server को भेज रहा हूँ, यानि कि अभी main question भेजी रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने send to लगाया, अब client socket में हो, client socket, comma 1 भेज रहा हूँ, size of a, 0, struct, यहाँ पर देखे, किसको भेज रहा हूँ, तो server address को भेज रहा हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर server address लिखा है, और यहाँ पर मैं server के लिए बना रहा था, तब मैं किसको भेज रहा था, values of client address को भेज रहा था, तो बस यही चेंज है, सबज़े हैं, यहाँ पर देखे, server address हो गया, size of server address, ठीक है, फिर इसी तरह से मैंने b को भी भेजा, दोनों को एक साथ नहीं भेजा, मैं लग-लग करके भेजा हूँ, A को भेजा, उसका फिर B को भेजा हूँ, सेम तरह से, ठीक है, अब वहाँ से देखे, मैंने, जब यहाँ पर मैंने send to किया, तो यह server वाले में गया, और यहाँ पर देखे, जब bind करने के बाद यह receive कर रहा हूँ, तो यह receive from अभी user हो ठीक है, जब मैंने send किया यहाँ से client को, तब यह server यहाँ पर receive करेगा, तो वो receive किया value को, फिर वो A और B के बीच में, वो किया, swap किया, उसके देखे, यह अब यह send to किया, तो जब यह send to करेगा, मतलब मेरा client का काम है receive करने का, तो यहाँ से जब मैंने उसको भेजा, फिर वो अपना सारा काम किया, जो करना था, फि यहाँ पर मैं यह सब जो value है, कि कहां सा accept कर रहा हूँ, यह नहीं जा लूँगा, क्योंकि मेरे को अब पता चल चुका है, जब मैंने इसको भेजा था, server address पर यह भीजा था, तो मेरा हो गया था setting कि भाई, server address इस address पर भेज रहा हूँ, तो जब वहाँ से reply आगा, तो मेरे क इसको फिर से उसका address को देने का जरुबत नहीं है, तो इसलिए मैं यहाँ पर दोनों नलल रखा हूँ, ठीक है, और फिर वहाँ से A को भी ले लिया, इसी तरह से B को भी ले लिया हूँ, और फिर मिल गया मेरे को सारा value दोनों का swap, तो यहाँ पर मैं यहाँ पर print कर दोगा, receive swap value from server, तो A is equal to, B is equal to, और comma A and B, ठीक है, तो यहाँ पर आप लिखोंगे तो लिखना, जरूरी नहीं है यहाँ पर लिखने का, ठीक है, आप इसको अटा सकते हो, तो इस तरह से मैंने server और client का सारा काम कर दिया, आप देखिए, यहाँ पर हो गया, receive value मेरे को मिल गया, तो मै काम खतम हो गया, client वाला, तो मैंने client socket को बंद कर दिया, और return zero कर गया, तो यहाँ देखिए, यह कितना छोड़ा दा चीज था, इसलिए UDP आ गया, तो कमी लिखना है, आपका पर TCP याता है, तो उस पर ज़्यादा ध्यान देना है, तो यह हो गया मेरे UDP का, इसी तरह से और पर एक question में आपको UDP का दिखा देता हूँ, symbol ही है, तो यहाँ देखिए, फिर से वही है UDP program client, program, वही है establish connection between वही है server, फिर यहाँ पर देखिए, UDP client will send a string to the server, यानि कि clients एक string भेज़ेगा, अब फिर हम लोगों को क्या करना है, the server program counts the number of vowels in the string and return the value of to the client, यानि कि server का का काम का है, वो जो मैंने को string भेज़ा है, उसमें हमने को vowels count करके, वो return भेजना है, कि इतना vowels है, तो यह काम करना है, तो इसमें भी देखिए, अगर माली जो question आ जाएगा, आपको UDP, आपको 80%, 90% वही सेम चीज़ है, सब कुछ करना है, बस यह main वहाँ काम है, यानि कि string ले रहा है, वह change करना है, माली जो यह नहीं आता, आपको vowels निकालना, तो लेकिन इस से पहले का आपको सादा कुछ आता है, वो बनाना, socket बनाना, उसका address को define करना, bind करना, उसके अधि यह value है, string वेगरा, वो नहीं आता है, तो आप वो नहीं लिखो, फिर वही उसको send कर दिया, हम लोग फिर से वही सब चीज़ है, include studio में फिर से नहीं बता रहो, server port वही है, 1, 2, 3, 4 पार, server swap ले लिए, server address ले लिए, client address बना दिये, यह कर दिये, यह मैंने buffer का size रख लिया है, buffer मतलब वही समझे, जो हम लोगो मिलेगा ना, string, वही मैंने उसका नाम buffer रखा है, तो buffer entered है, आप यहा करने के बाद, तो यहां पर भी नाम लिख सकते हो, variable का है, इसके बाद, लेकिन आप मैंने starting में ले लिए, क्योंकि यहीं पर सब variable बना रहा हूँ, तो वह ले लिए, फिर वही है, socket को create किये, same way, AFN8, SOC, D, gram करके, क्योंकि हम लोग YouTube का बना रहे है, चेक कर लिए, फिर वह स socket भेज रहा है, एक string भेज रहा है, तो हम लोग client भेज़ आप imagine किजे, client भेज रहा है, तो हम लोग receive करेंगे, यहां पर, यहां पर, रिसीव करेंगा, वही receive from server socket, यहां पर देखें, मैंने buffer रखा है, buffer मतलब किसको accept कर रहा हूँ, तो buffer को कर रहा हूँ, यानि buffer मतलब string, आप फिर वही है, client address, client length, यह सब चीज वही same है, फिर से, है कि ने, सब कुछ same था, अब हम लोग ने value को ले लिया, मतलब buffer ले लिया, यानि string ले लिया, तो अब string ले लिया हूँ, तो मैं उसका wobbles चेक करूँगा, तो wobbles चेक करने आप लोग को आना चीए, आप लोग फिप्त मे अब लोग का string है, मैं बार-बार नहीं बोलूगा, buffer मतलब string वो जो मेरे को दिया है, चेक करना है, तो buffer of i जब तक हम लोग का null पर नहीं जाता है, तो तेकि हम लोग जो भी string लिखते हैं, मालीचे hello world मैंने string लिखा, तो जब मैंने world d कर दिया, तो उसके बाद जब मैंने string को बनाए ना तो वहाँ पर last में d के बाद एक null लग जाता है, तो ये null का मतलब हुआ कि वो string खतम हो गया, तो वही चीज हम लोग करेंगे कि i को 0 से शुरू करेंगे, और वो जब तक null नहीं होता, यानि कि आखरी तक उसको लेकर जाएंगे, फिर i++ करते रहेंगे, तो प्लस एक काम करता हूँ, मैं इस e को greater कर देता हूँ, इस h को भी, तो यहाँ पर देखेंगे, मैंने ये hello लिखा है, ये मेरा string है, तो यहाँ पर मैं चेक कर रहा हूँ, i0 को रखा हूँ, यानि कि h पर रखा हूँ, फिर मैंने character c बनाए, उसको to lower कर दिया, to lower क्या है, हम लोग का function में लिखा है, तो मैं उसको पहली lower case में ला दे रहा हूँ, तो two lower लाके buffer of i कर दिया हूँ, तो अब यह i का हम लोग का 0 पर, 0 मतलब h, तो मैं इसको two lower में करके, ये h माली जे greater में अपर में था, तो इसको मैंने two lower में h ऐसे लिख दिया, अब हम मैं condition लगा दूँगा, condition चे कि अगर इसमें से एक भी कोई condition सही होता है, तो हम लोग इफ के अंदर चले जाएंगे, और इफ के अंदर क्या किया है, तो vowels count को बढ़ा दिया है, है न कि हाँ भाई, vowels count मिल गया, तो यहाँ पे माले ये, ये तो एच नहीं है, तो भाई हम लोग का ये किसी में नहीं जाए नॉर्मल, उसके अगर हम लोग फिर वही condition चेक करेंगे, अगर C, A, E, I, U में से कुछ भी है, तो यहाँ पे E है, E के बराबर हो जाएगा, तो E के बराबर होगा, तो हम लोग इस इफ के अंदर चलाएंगे, और वोबल काउंट को क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, यानि तो वोबल काउंट को भेज रहे है, तो मैं बस वही कर दूँगा, जैसे उसमें A और B दोनों को भीजनें पर रहा था, इसमें मेरे को सिर्फ वाबल काउंट को भीजना है, तो वाबल काउंट भीज दिया हू, एन लगा के, size of वाबल काउंट, ये और ये चینज हुआ वहाँ पर यहां पर बेज दिया तो यहां पर ज़रूरी यह प्रिंट करना उसके अतकाम होगा मेरा तो मैंने सर्वर सॉकेट को बंद कर दिया फिर रिटन जीरो कर गया तो इस तरह से मैंने सर्वर को बना दिया अब आपको पता है क्लाइंट भी कैसे बनेगा सब प्रेज़ के साब से बरीवल बनाना है तो मैंने एक मैसेज नाम का बेरिवल बना है तो इसके अंदर कर दिया अब देखे हो गया आप उसके बाद इसमें पोर्ट रूट कुछ तो करना होता नहीं है किलाइं चैना किली वब देखें सब्सक्राइब क्लाइंट हो इसलिए यहां पर fighters का भीज्ञाइब मतलब यह पूरा है तो इसलिए आपने कि मेसेज बेज जाए इस चीज का ध्यान राका साइज ऑफ मैसेज भी रहेगा जीड़ रहेगा और किसको भी रहे तो सर्वर एड्रेस को बेज जाए तो वह लिव दिया हूं फिर साइज ऑफ सर्वर एड्रेस और जब सर्वर में थे तो जब भेज रहेते तो client address का use कर रहेते यह तो आप समझी करेंगे अब तक तो बस यही माइनर सा change है उसके फिर मैंने जब send किया तो यहाँ पर उसने तेख रहे हैं यहाँ चो मैंने किस address से आ रहा है तो इसलिए उसने नलल रखा है क्योंकि जब भेज रहा था तब उसने address डाला था आप वहाँ से वापस आ तो फिर से क्यूं पता ही तो मैंने को बंद कर दिया खतम काम मेरा तो इस तरह से से पूरा ये क्लाइंट सौकेट वाला काम करता है तो यूडीप का आये सर्वर क्लाइंट पता है आप लोगो और फिर वह क्या वो जो टीसीप वहला है तो उसका भी आपको पता है कैसे बनता है तो अब सब जान चुके हो इसको प्रैक्टिस कीदें तीन-चार बाद लिके यह खतम हराब से कर लोगे क्या करने वोल रहा है तो भी आपको पता है कि इतना तुर मैं सेम लिखूंगा मेरा यह सब सब सेम होने वाला है यह पूरा बाइंड वाइंड सब सेम होगा है ना बस इतना दूर चेंज हो जाएगा यह रिसीब बला और सेंड बला तो इसमें भी कोश्चन आता है जिसमें लोगों को लिखना है सिंपल कमांड लिखना होता है फॉलिविंग टास्क के लिए तो यहां पर देखें तो प्रवाइड इंफोर्मेशन अबाउट नेट्वर्ट इंटरफेरेस आपको यहां पर दरदस मांक्स का है ठीक है तो चलिए मैं आपको इसका भी दिखाता हूं तो आम लोगों यहां कर Information about network interference and all assigned IP address तो इसके लिए कौन सा command use होता है वो दिखा देता हूं आपको तो इसका command simple क्या होता है विंडो के लिए if config यह हम लोग का command है बस इतना दूर लिखना है आपको इसका 10 marks कैसे देगा लेकिन यही लिखना बल रहा है तो अब इसको चाहो तो इसको run भी कर सकते हो तो simple search वार पर आई है यहाँ पर cmd लिखिए ठीक है तो command prompt आया अब यहाँ पर आ गया है आप लोग तो अगर आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मेरा ip address वगरा आ जाएगा तो फिर वह सही नहीं है इसलिए अगर आप लोग करो command prompt में तो अगर इफ config ला लोगो तो यहाँ पर आपको सारा चीज मिल जाएगा ठीक है अगर आप Linux में चला रहे हो तो Linux के लिए यह यह यूज होता है तो इसके लिए आपको command ही होता है window के लिए यह ठीक है ट्रेसर रिमोट होस्ट ठीक है तो आप यहाँ पर यहाँ पर लिख सकते हो ट्रेसर और रिमोट होस्ट मतलब आप कुछ भी दे सकते हो host का नाम for example google.com ठीक है तो आप जब देगो तो यहाँ से आपको यह पूरा मिल जाएगा all router जितना भी उससे connection है ठीक है तो यह होगा हम लोगा command इसका इसी तरह से दूसरा command आप देख सकते हो does a dns query for the user तो यहाँ पर इसके लिए भी वही होगा कि हम लोगा find out ip address for particular system और system name तो उसके लिए हम लोगा क्या use होता है तो यह nslookup तो यहाँ पर nslookup करके host name डालोगे तो host name में आप कुछ भी देख सकते हो फर वही फिर से google.com यहाँ से आप लोगो मिल जाएगा कि कितने उ एक आप लेक्श के लिए तो यह सब लोगे तो यह सब आप लोगे तो यह सब आपले को पता चल दाएगा तो यह सब चीजे होता है simple यह पिंच का use कि यह तो इतना ही लिखना है आपको और host name में यहाँ अपर लिखा हूँ अब यहाँ देखा हूँ अब भी आप दिखो इ एंसर में exactly आप ऐसी लिखो गए और यह विंडो और लिनक्स के लिए same ही होता है तो वही लिखाओ में विंडो खॉमा लिनक्स तो यह एनस लिखाओ हो गया होस्टने में आप वही Google.com दे सकते हो यूटुब.com दे सकते हो होस्टने में यहां पर भी यहां फिर IP address exactly दे सकते हो कोई भी IP address तो इस तरह से हो गया question उसके देखिए फिर वही command लिखने के लिए display all connection including TCP UD as well multipass connection तो इसके लिए में को क्या यूज होता है तो वही net start यह ए ठीक है इसी तरह से एकर exactly ऐसे लिखोगे तो आपको पूरा मिल जाएगा कि कितने चीज आपको connected है आप यहां यहां पर command prompt में यह सब लिखेगा ठीक है जैसे net start यह तो आप जरूर इससे को run कीजेगा और hostname में भी ऐसे पिंच ऐसे नहीं लिखना आपको पिंच लिखे एक दगे मा लिजे पिंच लिखे यहां पर hostname में आप देसे पिंच लिखे यहां पर फिर गूगल नेम दे दिए www.google.com में इस तरह से हैं समझे एंसर में आपको exactly ऐस लिखना है इतना दूर तो यह हो गया आप देखिए फिर से वही command checking the status of destination host and communication with another hostname तो इसके लिए भी हम लोगा वही पिंच का use होता है इससे हम लोगा पिंच जब करोगे तो सब कुछ आजाएगा यह सब value भी आजाता है आपका ठीक है कि destination host क्या है वो सब उसके देखे इस लोगफ डाले और IP address लिख सकते हो आप exactly किसी का या फिर hostname वही देख सकते हो ठीक है YouTube.com तो इससे हम लोगा सब कुछ पता चल दाएगा तो यही सब चीज है अब देखे यह command लिखना है special तो इसका क्या है बीस मांक्स का इसलिए है क्योंकि मालीज अगर आपको command आता है तो लिख पाओगे नहीं आता है तो इसम्में कुछ नहीं कर सकते हैं आता है सभी का तब जरूर एका चेक आउट कर लीजेगा मिलते हैं नेक्स टोड़ो में तब तक के लिए धन्यवाद